ये स्कूल बस हर दिन इन्हीं दो छात्रों को लेकर आती है और फिर वापस ले जाती है। आओ ई होशी और ईता सातो दोनों की उम्र पंद्रह साल है और ये दोनों जापान के फुकुशिमा प्रीफेक्चर के इस दूर दराज के पहाड़ी इलाके में स्थित इस स्कूल के आखिरी छात्र हैं। इस स्कूल में अब नए बच्चे दाखिला नहीं ले रहे हैं। कुछ दिनों में जब इन दोनों छात्रों की पढ़ाई पूरी हो जाएगी तो छिहत्तर साल पुराने इस स्कूल को बंद करने के अलावा कोई चारा नहीं होगा।
こう校長先生から閉 校しちゃうよっ ていう話を聞いた 時は、まあ悲し かったし、まあ、この 歴史続いてきた歴史 がここで終わってしまうって思 った のは、ちょっともった いないかなっ て思 いました。
मैंने जब पहली बार प्रिंसिपल के मुँह से सुना कि हमारा ये स्कूल बंद हो रहा है तो मुझे तो बहुत दुख हुआ। इस तरह के लंबे इतिहास वाले किसी स्कूल को बंद करना, ये कोई अच्छी बात तो नहीं है।
सरकारी आंकड़े बताते हैं कि जापान में हर साल लगभग 450 स्कूल बंद हो रहे हैं। 2002 से 2020 के बीच लगभग 9000 स्कूलों को बंद कर दिया गया, क्योंकि दूर दराज के इलाकों में स्थित स्कूलों में नए बच्चे पढ़ने नहीं आ रहे हैं।
お姉ちゃんもこの学校で、自分もこの学校で、まあ、弟 もこの学 校に通ってなんかし たりとかするんだろうなと思って たん ですけど、なんかそれができないっていうか、そういうので、あ、同 じ学校になんか通えないんだっていうのがすごいショックが大きかったです。
मैंने सोचा था कि मेरी बड़ी बहन, मैं और मेरा छोटा भाई एक ही स्कूल से पढ़ाई करेंगे। तो दुख की बात है कि ऐसा नहीं हो पाएगा।
जापान में जन्म दर उससे कहीं तेजी से घट रही है जितना सोचा गया था, इसीलिए स्कूलों के बंद होने की रफ्तार तेज हो रही है। इस स्कूल के हाथ से वक्त निकलता जा रहा है। प्रिंसिपल मीको वातानबे के लिए ये सब बिल्कुल आसान नहीं है। जिस स्कूल में उन्होंने लंबा समय गुजारा वो भी इन तस्वीरों की तरह अतीत का हिस्सा बनने जा रहा है।
ここら辺が本校で、えー、生 徒 数が一 番多 かった時 期で、大 体全校生で160 名程度いたということです。
ये तस्वीर उस समय की है जब इस स्कूल में सबसे ज़्यादा बच्चे पढ़ते थे, लगभग 160 थे।
昨年度は本校は 卒業卒業 生がい ませんでした。
पिछले साल इस स्कूल से कोई बच्चा पढ़ाई पूरी करके नहीं गया।
今年 の卒業生が最後の卒業生 で2 名に なります。
इस साल दो आखिरी बच्चों की पढ़ाई पूरी हो रही है।
जिस तेन ई गांव में ये स्कूल है वहां की आबादी में सिर्फ 10 प्रतिशत लोग ही 18 साल से कम उम्र के हैं। 1950 के दशक में इस गांव में सबसे ज्यादा यानी 10,000 लोग रहते थे, जो खेती-बाड़ी और मैन्युफैक्चरिंग में काम करते थे। लेकिन सुविधाओं के अभाव की वजह से बीते सालों में लोग यहां से जाने लगे। खासकर फुकुशिमा परमाणु हादसे के बाद तो लोगों का पलायन और तेज हो गया।
पूर्वी एशिया के देशों में जन्म दर लगातार कम होती जा रही है। जापान के साथ-साथ दक्षिण कोरिया और चीन में भी बच्चों की परवरिश पर खर्च बढ़ रहा है। ऐसे में लोग परिवार बढ़ाने से हिचक रहे हैं। लेकिन जापान की स्थिति बहुत गंभीर है, जहां 2022 में 8 लाख से भी कम बच्चों ने जन्म लिया, जो कि कम जन्म दर का नया रिकॉर्ड है। सरकार भी चिंतित है और लोगों को बच्चे पैदा करने के लिए प्रोत्साहित कर रही है। आर्थिक मदद और बेहतर स्कूली परिस्थितियों का वादा किया जा रहा है, लेकिन आबादी लगातार घटती ही जा रही है। और आज आओई होशी और ईता सातो की ग्रेजुएशन सेरेमनी है, यानी स्कूल में आखिरी दिन। इस मौके पर उनके माता-पिता भी आए हैं। वो खुश हैं कि उनके बच्चों की स्कूल की पढ़ाई पूरी हो गई है, लेकिन स्कूल को लेकर वो दुखी भी हैं।
なんでしょう、地域のことを考えると、中 学校がない 場所に新しい人がこう
जब मैं इस इलाके के बारे में सोचती हूँ तो चिंतित हो जाती हूँ। अगर यहाँ पर कोई जूनियर हाई स्कूल नहीं होगा तो फिर लोग यहाँ आने के बारे में, अपना परिवार शुरू करने के बारे में सोचेंगे भी नहीं।
ここで 生活をするちょっと心配というか、そういうのはありますね。
आओई होशी और ईता सातो अब दूसरी जगह पर आगे की पढ़ाई करेंगे, लेकिन ये स्कूल हमेशा उनकी यादों में रहेगा। आओई तो यहाँ लौटकर भी आना चाहती हैं।
私が 保育士になる 頃に
पता नहीं, जब तक मैं बड़ी होकर नर्सरी स्कूल टीचर बनूँगी, तब तक इस गाँव में कोई बच्चा बचेगा भी या नहीं।
いるかはちょっと わかんないですけど、いた ら地元でやろうと思ってます。
अगर कोई बच्चा हुआ तो मैं यहाँ वापस आना चाहूँगी।
यूमोतो जूनियर हाई स्कूल और ऐसे हजारों स्कूलों का बंद होना बताता है कि आज जापान का समाज अस्तित्व का गंभीर संकट झेल रहा है।